हेलो बच्चों, कैसे आप सब? वीडियो में हम बात करने वाले हैं CS Executive के ग्रुप 2 के paper number 3, that is paper 7 tax law and practice के बारे में कंप्लीट बात करेंगे। किस तरीके से आपको पेपर आता है, पेपर पैटर्न क्या होता है, एग्जाम में तैयारी किस तरीके से करनी है, कौन से टॉपिक को, कौन से यूनिट को पहले पकड़ना है, ठीक है, और किस में ज़्यादा पकड़ कितनी ईजिली की जा सकती है, कौन सा टॉपिक आसान है, सब कुछ A to Z इस छोटी सी वीडियो। जो बच्चे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। और अगर क्लासेस बाय करना चाहते हैं CS Executive की, बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस पे high quality video lecture available है, बहुत ही डिस्काउंटेड प्राइस पे, with unlimited views, past year question bank, सब कुछ A to Z best quality के साथ, और सबसे इम्पोर्टेंट टीचर की गाइडेंस और सपोर्ट के साथ। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, लिंक पर डायरेक्ट क्लिक करके बाय कर सकते हैं। तो चलिए, जैसे कि आपको बताया, टैक्स लॉ में 3 यूनिट हैं कुल मिला के। 100 मार्क्स का आपका पेपर है, 100 का 100 नंबर का पेपर एक्चुअली में सब्जेक्टिव है, MCQ नहीं आ रहे हैं। जैसे कि एक्चुअली में जब प्रोस्पेक्टस आया था उस समय इंस्टीट्यूट ने ये अनाउंस किया था कि 80% आपका सब्जेक्टिव एग्जाम आएगा, CFM को छोड़कर सभी बाकी, और 20% MCQ आएंगे। बट ना ही दिसंबर 2023 में, ना ही जून 2024 एग्जाम में किसी में भी MCQ का नामो निशान नहीं है, और ना ही इंस्टीट्यूट ने कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट दी है अभी तक कि आगे कैसे आएंगे। तो आप मान के चलिए दिसंबर 2023 और जून 24 के क्वेश्चन पेपर को देखते हुए कि भाई आगे कुछ नहीं बनने वाला है MCQ का। कुल मिला के 100% मार्क्स, 100 मार्क्स का जो पेपर है वो आपको सब्जेक्टिव ही, रिटर्न ही आने वाला है। ठीक, अब इसमें से आपको तकरीबन मान के चलिए 10 नंबर का आपको कस्टम का पोर्शन आता है। अब 10 नंबर के पोर्शन में कस्टम में बहुत थोड़ा सा सिलेबस है, बहुत लिमिटेड सा सिलेबस है, ठीक है, उसको आप इजीली क्रैक कर सकते हैं बहुत ही थोड़े से समय में। तो ये सबसे आपका आसान 10 नंबर बहुत ही मज़ेदार वाला क्वेश्चन है। अब आते हैं इनकम टैक्स 60 मार्क्स का जो सब्जेक्ट है। इनकम टैक्स में 60 मार्क्स में आपको 20-20 नंबर के, सॉरी 15-15 नंबर के 4 क्वेश्चन, ठीक है, और एक बीच में एक चॉइस वाला भी होता है, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए 3 और 3A दे देते हैं, ठीक। अब आपको 15-15 नंबर का जो पहला क्वेश्चन, जैसे जून 24 की मैं बात करूं, वहाँ पर एक फुल फ्लैज क्वेश्चन आ गया, ठीक है, जो एक्चुअली में बच्चों का अब कईयों का आपको सुनेगा कि बहुत डिफिकल्ट आ गया, वो लेंथी था। एक्चुअली में क्वेश्चन आप उठाओगे 15 नंबर में आप कहोगे कि यार ठीक है, कहीं जब थोड़ा सा लेंथी क्वेश्चन होता है वहाँ पर थोड़े बहुत ही गलतियाँ होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, पर आप उसको चैप्टर वाइज डिवाइड करोगे ना, चैप्टर वाइज मीन्स मान लीजिए वहाँ पर 3 चैप्टर के कुछ पॉइंट सैलरी के आ गए, कुछ कैपिटल गेन के आ गए, कुछ हाउस प्रॉपर्टी के आ गए, तो आप उनको बाइफरकेट करोगे तो हार्डली 15 मिनट में आपका क्वेश्चन सॉल्व तैयार। उसके बाद एक आधा point set off carry forward का, 2 पॉइंट डिडक्शन के, या जब आपने सारा सिलेबस पांचों हेड कर लिए, आपको पता है कुल मिला के हमारे 5 हेड्स हैं। पहला आपका सैलरी, दूसरा इनकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी, तीसरा पीजीबीपी, चौथा कैपिटल गेन, पांचवा इनकम फ्रॉम अदर्स। जब आपने ये पांचों हेड बहुत अच्छे तरीके से, ज़बरदस्त तरीके से तैयार कर लिए, तो इसके अलावा अगर मैं बात करूं, प्लस आपने deduction, set off and carry forward और टैक्स रेट्स में से हम टैक्स कंप्यूटेशन करते हैं, तो इसके अलावा कुछ ना होने वाली चीज़ रह ही नहीं गई। तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि आपने कुछ छोड़ है, रह गया आपका, ठीक है। तो 100% आपका क्वेश्चन ठीक होगा। अगर मान लीजिए 2-4 पॉइंट बीच में 2 पॉइंट, 3 पॉइंट, 1 पॉइंट गलत हो भी गया, यार 15 में से 2 नंबर कट जाएंगे, 3 कट जाएंगे, 15 में से आपने 25 पॉइंट टोटल थे, मान लीजिए 25 एंट्रियां थी, उसमें से आपने 20 एंट्री ठीक कर दी, तो क्या 20 के नंबर नहीं मिलेंगे यार? 5 जो गलत हुए हैं, ठीक है, उस पर आपके 10-15 नंबर कट जाएंगे, तो 20 आपने ठीक करें उसके नहीं मिलेंगे। इतने डफर वो नहीं बैठे हुए, वो लोग बेवकूफ़ नहीं बैठे हुए, इतनी बेवकूफ़ी वो गलती करेंगे, है ना। तो इसलिए पॉजिटिव माइंड से चला करिए। प्रैक्टिकल में बच्चा एक्चुअली में थ्योरी में जो, क्योंकि उस वो बीकॉम में देख के आ रहा होता है कि भाई हाँ इतनी गलतियाँ, अब एक्चुअली बीकॉम में आपके टीचर लोग गाइड यही इस तरीके से बेकार तरीके से कर देते हैं, बच्चे के मन में प्रैक्टिकल के लिए परसेप्शन ही गलत बन जाती है कि हाँ अगर प्रैक्टिकल करके आएंगे तो वही नंबर नहीं मिलेंगे। अरे जब करके ही गलत आओगे तो नंबर कहाँ से सही मिलेंगे? आपकी सोच ही यही बनी हुई है कि वहाँ पर कूड़ा करकट थ्योरी का लिख के आना है आपको, ठीक है, गप्पे मार के आनी है, क्योंकि थ्योरी में तो आप लोग बीकॉम में यही सोच होती है कि जो मर्जी लिख दो नंबर तो मिल ही जाएंगे।
है ना। और यहाँ पर आप थ्योरी में कुछ भी लिखोगे तो कुछ नहीं नंबर मिलेंगे, 5 में से आधा नंबर मिल जाएगा। फिर आप कहोगे, बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर नंबर नहीं देते, इंस्टीट्यूट नंबर नहीं देता। अरे जब हम लिखोगे भी कचरा उसमें तो कचरे के नंबर थोड़ी ना मिलेंगे वहाँ पर आपको, समझ रहे हो ना। ये बहुत कड़वी बात लग रही होगी पर रियलिटी है, ठीक है। तो इसलिए प्रैक्टिकल यहाँ पर आपको चाहे CAFM है चाहे टैक्स लॉ है, अच्छे से करना होगा, समय दे के करना होगा, प्रैक्टिकल करने तब बात बनेगी, नहीं तो नहीं बनेगी, समझिए। ये चैप्टर आपके बहुत बढ़िया तरीके से। उसके बाद जो छोटे छोटे हैं जैसे कि क्लबिंग है, उसमें से आपको आता है पेपर, TDS 5 number का आ जाएगा, रिटर्न ऑफ इनकम 5 नंबर में आ जाएगा, रेजिडेंशियल स्टेटस 5 नंबर में आ जाएगा। मैं बार बार दोबारा बोल देता हूँ, बहुत ही ईजी ईजी चैप्टर हैं, क्लबिंग, TDS और आपका रिटर्न ऑफ इनकम, ठीक है, तीनों बहुत इंपॉर्टेंट। एक्चुअली तीनों इसके साथ एक और लिखिए ज़रा, जो हम पहले भी लिख चुके हैं, set off and carry forward. चारों ही चैप्टर बड़े इंपॉर्टेंट, चारों चैप्टर बड़े इंपॉर्टेंट, ठीक है, क्योंकि और हाँ एक रह गया, सॉरी, रेजिडेंशियल क्यों है, क्योंकि ये बहुत ही आसान है, बहुत ही स्कोरिंग है, ठीक है जी, बहुत ही आसान, बहुत ही ज़बरदस्त स्कोरिंग। ये थोड़ा सा मेहनत इन चैप्टर्स में ज़्यादा कीजिए, बहुत आपको 5 चैप्टर में से मान के चलिए यहाँ पर 25 से 30 नंबर का पेपर ज़रूर देखने को मिलेगा, 100% आउट these chapters, ठीक है। उसके बाद GST का जो पोर्शन है आप मान के चलिए बहुत ही आसान है सारा का सारा, ठीक है। एक्चुअली में GST वाला पोर्शन जो जगदीप सर करवाते हैं, उसके ऊपर आप अलग से GST के पोर्शन पे अलग से सेपरेट डेडिकेटेड वीडियो आपको मिल जाएगी बहुत ही जल्द समय में। तब तक चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा। और क्लासेस बाय करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा कंप्लीट ग्रुप की, बहुत ही नॉमिनल से प्राइस के। Thank you.